Welcome to the online class students. आज हम पढ़ने वाले हैं क्लास सेवेंथ की इंग्लिश का chapter the ashes that made the trees bloom का part 1. क्या मतलब है? वृक्षों को हरा भरा करने वाली राख का part 1 पढ़ने वाले हैं हम। तो स्टूडेंट्स, हम पहले ये देखेंगे कि ये चैप्टर लिखा किसने है। ये चैप्टर लिखा है विलियम एलियट ग्रिफिथ्स ने। किसने लिखा है? हमें अच्छे से इन ऑथर्स का नाम याद रखना है स्टूडेंट्स। विलियम एलियट ग्रिफिथ्स ने। क्या नाम था पार्ट का? The ashes that made trees bloom, वृक्षों को हरा भरा करने वाली राख का part 1 करने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। पहले जानते हैं लेखक के बारे में। विलियम एलियट ग्रिफिथ्स, 17 सितंबर को उनका जन्म हुआ था 1843, on September 17, 1843 in Philadelphia, Pennsylvania. अब यहाँ इनका जन्म का स्थान बता रहे हैं फिलाडेल्फिया, पेनिसिल्वेनिया, कहाँ पे? यूनाइटेड स्टेट्स में। He was an American Orientalist, Congregational minister, lecturer and prolific, uh, prolific author. बताया जा रहा है उनके बारे में वो क्या-क्या करते थे। वो मिनिस्टर भी थे, नेता भी थे, वो लेक्चरर थे और क्या थे? वो लेखक भी थे, बहुत अच्छे लेखक थे। Griffith was the son of sea captain and a coal trader. Griffith किसका बेटा था? सी कैप्टन का, समुद्री जहाज के जो कैप्टन होते हैं उनका बेटा, और एक coal and later a coal trader. जो उनके पिता थे वो बाद में क्या थे? कोयला बेचने वाले थे। He died on February 5, 1928. उनकी मृत्यु हुई थी 5 फरवरी 1928 में। कहाँ पे? फ्लोरिडा के यूनाइटेड स्टेट्स में उनकी जो है मृत्यु हुई थी। वापस से पढ़ लेते हैं एक बार, इंग्लिश में देख लेते हैं। William Elliott Griffith was born on September 17, 1843 in Philadelphia, Pennsylvania, Pennsylvania, United States. He was an American Orientalist, Congregational minister, lecturer and prolific, prolif-, uh, prolific author. Griffith was the son of sea captain and later a coal trader. He died on February 5, 1928 in Florida, United States. Okay, तो अब हम यहाँ पाठ पढ़ने से पहले पाठ के बारे में पढ़ते हैं। किस बारे में है? Before you read, this is a story about an honest and hard working old couple. किसकी स्टोरी है? एक सच्चे और मेहनती, ईमानदार और मेहनती वृद्ध जो है दंपत्ति की कहानी है। एंड देयर पेट डॉग, और उनके पालतू कुत्ते की जो है ये कहानी है। द नेबर्स आर ट्रबलसम, यहाँ बताया जा रहा है जो इनके पड़ोसी है वो कैसे हैं, वो बहुत ही परेशान करने वाले हैं। And the dog Daisy said that, अब वो जो वहाँ पे वृद्ध दंपत्ति है उनका एक कुत्ता है, यहाँ बताया जा रहा है कुत्ते की जो है दर्दनाक मौत होती है स्टोरी में।
अब यहाँ बता रहे the spirit of dog gives solace, जो कुत्ते की आत्मा है वो अप्रत्यक्षित तरीके से अपने मालिक को संतावना देती है एंड सहायता देती है and support to his master in unexpected ways. यहाँ देखते हैं, this is a story about an honest and hard working couple, old couple and the pet dog. The neighbours are troublesome and the dog dies a sad death. The spirit of dog gives solace and support to his masters in unexpected way. एक ईमा-, यह एक ईमानदार और मेहनती वृद्ध दंपत्ति की कहानी है और उनको पालतू कुत्ते की कहानी है। अब जो पड़ोसी है वो बहुत ही परेशान करने वाले हैं और कुत्ता जो है उसकी जो आकस्मिक मृत्यु हो जाती है वो काफी दर्दनाक मृत्यु होती है। अब कुत्ते की आत्मा अप्रत्याशित तरीके से अपने मालिक की, मालिक को संतावना देती है और सहायता देती है। स्टूडेंट्स, हम यहाँ पे फर्स्ट पैरा शुरू करते हैं। उससे पहले यहाँ बताया गया है comprehension passage are asked in exam. ये जो हमारे पास पैसेज दिए गए हैं हमारे पास, अ, पूछा जाएगा, तो इसका जो शब्दार्थ, अनुवाद और जो प्रश्न उत्तर है वो हमें इसके बाद हर पैराग्राफ के बाद दिए गए हैं। तो हम यहाँ पे पढ़ लेते हैं। In the good old days of Daimios, Daimios की जो, दामियोस की जो स्टोरी है ये कहाँ सेट है? दामियोस नाम की जगह में। अब यहाँ बता रहा है दामियो में जो अच्छे पुराने दिन थे, there lived an old couple whose only pet was a little dog. अब एक कपल पूरा ओल्ड दंपत्ति रहती थी, कैसा एक बूढ़ा पति पत्नी का जोड़ा रहता था जिनके पास बस एक क्या था, बस एक छोटा कुत्ता था। Having no children they loved it as though it were a baby. अब उनके क्या थे, यहाँ बताया जा रहा है उनका एकमात्र जो है पालतू छोटा कुत्ता था और कोई संतान नहीं होने के कारण वो इसे एक बच्चे की तरह पालते थे, उसको इतने, इतना प्यार देते थे। The old dame made it, made it a cushion of blue crepe. अब यहाँ बता रहे हैं बू-, बूढ़ी महिला ने इसके, इसके लिए क्या बनाई थी, एक नीली गद्दी बनाई थी, नीली क्रेप की गद्दी बनाई थी। And at meal time Muko, for that was its name, would sit on it as any, as snug as any cat. और जब खाना खाने का समय होता था तो यहाँ में कुत्तों, कुत्ते का नाम क्या बताया जा रहा है, मूको जो है वो हमारे कुत्ते का नाम है, इधर जो वो पालते हैं। तो यहाँ बताया जा रहा है जो मूको है, जैसा कि उसका नाम है, वो उस नीली क्रेप की गद्दी पर एकदम एक बिल्ली की तरह पिचक करके बैठ जाता था। The kind people fed the pet with tidbits of fish from their own chopsticks. यहाँ बताया जा रहा है जिन चॉपस्टिक से वो खुद खाना खाते थे उसी से जो है उस ओल्ड, क्या बोल रहा है, उस, उस डॉग को ही वो ओल्ड कपल छोटी छोटी फिश के टुकड़े अपनी ही चॉपस्टिक से खिलाता था।
And all the boiled rice it wanted, और जितना भी जो है उबला हुआ चावल उसको चाहिए था वो उसे देते थे। Thus treated, the dumb creature loved its protector like a being with a soul. अब वो उसको इतना देखभाल करते हैं, उसका इतना ध्यान रखा जाता है, तब इस वजह से ही ये जो है पालतू कुत्ता है वो भी उनसे बहुत प्यार करता है, उनके प्रोटेक्टर। प्रोटेक्टर का मतलब है जो किसी की रक्षा करते हैं, like a being with soul. अब वो जो पूरा ओल्ड दंपत्ति है, ठीक है, जो बूढ़ा दंपत्ति है, वो जोड़ा क्या कर रहा है, वो इस कुत्ते का बहुत ध्यान रख रहा है, खाना भी उसको अपने साथ खिला रहा है और जितना चाहिए वो खिला रहा है। तो वो भी उसे एक ऐसे इंसान की तरह ही प्यार करने, अपने बच्चे की तरह ही प्यार करने लग जाता है। The old man being a rice farmer went daily with hoe and spade into the field. Hoe and spade क्या होता है? आरी और जो हमारे खोदने का सामान है उसे हम बोल रहे हैं। जो बुढ़ा आदमी था इस दंपति में, वो क्या था, एक चावल की खेती करने वाला किसान था। वो रोज अपनी, अ, सारे सामान लेकर के, सारे इक्विपमेंट लेकर के खेतों में, फील्ड में काम करने जाता था। Working hard from morning until O टेनोसमा। ओ टेंटोसमा क्या होता है? As the sun is called had gone down behind the hill. तो स्टूडेंट्स इस लाइन का मतलब हम समझते हैं, वो सुबह से काम करता था, कब तक? जब तक जो है सूरज ढल नहीं जाता था। ओ टेंटो समा हैड गॉन। ओ टेंटो समा का मतलब क्या होता है? ओ टेंटो समा, इसका अगर क्वेश्चन आ जाए तो इसका मतलब क्या होता है? सूरज को ओ टेंटो समा बोलते हैं, सन को, ठीक है, सूरज को ओ टेंटो समा बोलते हैं। नेक्स्ट क्या दिया जा रहा है यहाँ पे? Every day the dog followed him to work. अब वो रोज सुबह जब भी काम करने जाता था तब जो कुत्ता था रोज उसको उसके काम में उसके साथ जाता था, उसके पीछे पीछे जाता था। Never once harming the white heron that walked in the footsteps of old man to pick up the worm. अब यहाँ क्या बताया जा रहा है हमको, वो चावल की खेती करने जाता था तो क्या बता रहे हैं, हर दिन कुत्ता खेतों में उसके पीछे जाता था। कभी भी बूढ़े आदमी के कदमों के पीछे कीड़े खाने के लिए चल रहे थे। अब यहाँ बताया क्या जा रहा है, बूढ़े आदमी के कदमों के पीछे कीड़े खाने के लिए चल रहे सफेद बगुलों को नुकसान नहीं पहुंचाता था। जो सफेद बगुले भी चल रहे होते थे उनको भी नुकसान नहीं पहुंचाता था। क्योंकि क्यों क्या बताया जा रहा है यहाँ पे, for the old fellow was patient. अब जो बुढ़ा आदमी था वो काफी धैर्यपूर्वक, अ, काम करता था। And kind to everything that had life, और हर उस चीज के लिए बहुत ही ज्यादा काइंड था, दयालु था, जिस भी चीज में जान थी। And often turned up a sword on purpose to give up food to the birds. और यहाँ बताया जा रहा है बूढ़ा आदमी काफी धैर्यवान था। प्रत्येक उस जीव के लिए, जीव, उस चीज जिसमें जीव था उसके प्रति वे दयालु था और प्राय पक्षियों को भी भोजन देने के उद्देश्य से जानबूझकर घास के ढेलों को वो पलट देता था। क्या करता था वो? जानबूझ के घास के ढेलों को पलटता था। One day the dog came running to him. एक दिन वो कुत्ता उसके पास भागते भागते आया। Putting his paws against his leg and motioning his head with some spot behind. यहाँ बताया जा रहा है कुत्ता दौड़ते दौड़ते आया, उसके पैरों को, उसने पैरों के ऊपर अपने पंजे रख दिए और सर को पीछे मोड़ते हुए किसी स्थान की ओर इशारा करने लगा। The old man at first thought that his pet was only playing and did not mind it. पहले तो उस आदमी को लगा कि ये सिर्फ खेल रहा है और इतना ध्यान जो है उसकी तरफ नहीं दिया। But the dog kept on whining and running to and fro for some minutes. Whining and running मतलब आवाज निकाल के इधर उधर थोड़ी देर के लिए वो भाग रहा था। अब यहाँ बता रहे हैं, then the old man followed the dog a few yards to a place where animal began a lively scratching. अब यहाँ क्या बताया जा रहा है, इसके बाद क्या हुआ, जब उसको ऐसे देखा, ठीक है, तो उसने कोई ध्यान नहीं दिया। फिर वो क्या देख रहा है, बूढ़े व्यक्ति ने कुछ दर, अ, कुछ गज की दूरी तक कुत्ते का पीछा किया, जा, जानवर ने एक अजीब तरह का खो-, खरोचना शुरू कर दिया, वहां पे वो खोद रहा था। अब यहाँ पे नेक्स्ट देखते हैं हम, यहाँ बताया जा रहा है thinking it was possibly a buried bone और अ बिट ऑफ फिश। अब वो कुत्ता वहां खोद रहा था तो इसको लगा कि वहां पे क्या है, एक बरिड बोन है, जो कुत्ते को हड्डियां खाते हैं या फिर फिश होती है वो वहां दफनाई हुई है, इसीलिए वो उसे ढूंढ रहा है। The old man struck his hoe in the earth. अब उसने जो है अपने फावड़े को उसमें जमीन में डाला। When lo a pile of gold gleamed before him. अब क्या हुआ, उसने जो है अपने, अ, कुल्हाड़ी को उसमें डाला तो क्या हुआ, उसको लगा वहां मछली है, बोन है, पर उसमें से क्या निकला, बहुत सारा जो है अ पाइल। पाइल का मतलब क्या होता है, उसके सामने सोने का एक ढेर चमक उठा। पाइल का मतलब होता है ढेर। तो स्टूडेंट्स एक बार हम वापस देख लेते हैं हमने क्या देखा है इसमें। In the good old days of Daimos, there lived an old couple whose only pet was a little dog. Having no children, they loved it as though it were a baby. The old dame made it a cushion of blue crepe, and, uh, at meal time Muko was for, uh, for that was its name, would sit on it as snug as any cat. The kind people fed the pe-, uh, pet from tidbits of fish from their own chopstick and all the boiled rice it wanted. Thus treated, the dumb creature loved its protectors with like a being with a soul. The old man, being a rice farmer, went daily with hoe and spade in the fields, working hard from morning until O Tento Sama. O Tento Sama का मतलब है सूरज। तब तक काम करते थे जब तक सूरज had gone down behind the hills.
Every day the dog followed him to work, never once harming the white heron. Heron मतलब बगुले. That walked in the footsteps of old man to pick up the worms. For the old fellow was patient and kind to every everything that had life and often turned up a sod on purpose to give food to the birds. One day the dog came running to him, putting his paws against his legs and motioning with his head to some spot behind. The old man at first thought his pet was only playing and did not mind it. But the dog kept on winning and running to and fro for some minutes. Then the old man followed the dog a few yards to a place where the animal began a lively scratching. Then the old man fell, uh, followed the dog a few yards to a place where animal began a lively scratching, thinking it was possibly a buried bone or a bit of fish. The old man struck his hoe in the earth when lo, a pile of gold gleamed before him. तो इसका अनुवाद देख लेते हैं। दमियोस के एक अच्छे पुराने दिनों में एक बूढ़ा जो जोड़ा रहता था जिसका एकमात्र पालतू एक छोटा कुत्ता था। कोई संतान नहीं होने के कारण वे इस वे इसी के लिए अपना इसी से अपना प्यार करते थे क्योंकि यह एक छोटा बेबी था। बूढ़ी महिला ने इसे नीले क्रेप की गद्दी बना दी और भोजन के समय मुंह को, जो कि इसका नाम था, किसी भी बिल्ली की तरह गरम कर, गरम होने के लिए इस पर बैठ जाता था। दोनों दयालु पालतू जीव को अपने स्वयं के चॉपस्टिक से जो है मछली के टुकड़े तथा जितना वह चाहता था उतने उबले चावल खिलाते थे। इस प्रकार के व्यवहार के कारण वो गूंगा प्राणी भी अपने पालनहारों के को अपनी आत्मा से प्यार करता था। चावल की खेती करने वाला बूढ़ा व्यक्ति प्रतिदिन कुदाल या फावड़ा लेकर के खेतों में जाता था। अब सुबह की कड़ी में सुबह से तो वो कड़ी मेहनत करता था जब तक कि ओ टेंटो समा, जैसे कि सूरज को कहा जाता है, पहाड़ियों के पीछे ना चला जाए। हर दिन कुत्ता उसके पीछे जाता था। कभी भी बूढ़े आदमी के कदमों के पीछे जो कीड़े खाने के लिए चल रहे थे सफेद बगुले, उनको नुकसान नहीं पहुंचाता था, क्योंकि जो बूढ़ा आदमी था वो धैर्यवान था और प्रत्येक उस चीज के लिए उसके मन में दया थी जो कि जीवित था, जिसमें जो है प्राण थे। प्राय पक्षियों को भोजन देने के उद्देश्य से वो जान पूछ के घास को घास के ढेले को पलट देता था। एक दिन कुत्ता दौड़ता हुआ उसके पास आया, उसके पैरों के ऊपर अपने पंजे रख दिए और अपने सिर को पीछे मोड़ते हुए किसी स्थान की ओर इशारा करने लगा। पहले बूढ़े आदमी को लगा कि उसका जो पालतू जानवर है वो केवल खेल खेल रहा है और उसने उस पर कोई ध्यान नहीं दिया। लेकिन कुत्ता कुछ मिनटों तक घुघराता रहा और दौड़ता रहा। फिर बूढ़े व्यक्ति ने कुछ द, कुछ गज की दूरी तक कुत्ते का पीछा किया। अब वहां जा वो कुत्ता क्या करने लग जाता है, एक अजीब तरीके से खरोचना शुरू कर देता है। यह सोचकर कि शायद एक भूमि में दबा हुआ हड्डी या मछली का टुकड़ा होगा, बूढ़े ने अपनी कुदाल को जमीन में मारा। तब उसके सामने क्या एक सोने का ढेर चमक उठा। तो ये था हमारा फर्स्ट पैराग्राफ स्टूडेंट्स। हम इसके जो वर्ड मीनिंग्स है वो देख लेते हैं। सॉड का मतलब होता है घास, ऑन पर्पस का मीनिंग होता है उद्देश्य से। पॉज का मीनिंग होता है पंजे। मोशन का मीनिंग होता है गति या गति का प्रकार। विनिंग का मतलब होता है दर्द या दुख के कारण कराहना। पेशेंट का मतलब होता है धैर्यशाली। लाइवली का मतलब होता है चुस्ती। बरीड का मतलब होता है दबी हुई। स्क्रैच का मतलब होता है नाखूनों से त्वचा को खरोचना। बिट का मतलब होता है एक भाग। पाइल का मतलब होता है ढेर। फुटस्टेप्स का मीनिंग होता है कदम। स्नग का मतलब होता है आरामदायक। वॉर्म्स का मतलब होता है स्टूडेंट्स कीड़े। टू एंड फ्रो का मतलब होता है आगे और पीछे। डेम का मतलब होता है सम्मानित महिला। कुशन का मतलब होता है गद्दी। क्रेप का मतलब होता है एक प्रकार का कपड़ा। मुको था हमारे यहाँ पे कुत्ते का नाम। अब यहाँ बोला जा रहा है डाइमोस, डाइमोस धनवान या जमींदार। टिडबिट का मतलब होता है चटपटे आहार का टुकड़ा। चॉपस्टिक होता है जिस, जिन दो चम्मच, चम्मचों से हम खाना खाते हैं, जो लकड़ियों से। हो का मतलब होता है कुदाली। ग्लीम का मतलब होता है चमकना और स्पेड का मतलब होता है फावड़ा। हेरोन का मीनिंग हमने देखा था ऑलरेडी, उसका मतलब होता है बगुला। What did the old woman make for her pet? A cushion. क्या बनाया था? एक कुशन बनाया था अपने पालतू जानवर के लिए। फिर हम देखते हैं what was the name of old couple's pet. क्या नाम था उस ओल्ड कपल के पेट का, जो डॉग था उसका नाम उन्होंने रखा था मुको। What did he carry with him to field? क्या क्या कैरी करता था वो? स्पेड एंड हो, फावड़ा और जो आरी है वो उसका अपने साथ वो क्या करता था, लेकर के जाता था। नेक्स्ट हम यहाँ देख रहे हैं what was the favourite dish of Muko. Favourite dish क्या थी? फिश एंड बॉइल्ड राइस। और बॉइल्ड राइस उसे खाना बहुत पसंद था, ये उसकी फेवरेट डिश थी। तो हमने क्या देखा, what did the old man make for a pet, cushion बनाया था। अब यहाँ बताया जा रहा है what was the name of the pet, Muko. वो अपने साथ क्या फील्ड में ले जाता था, आरी और फावड़ा। What was the favourite dish of Muko, fish and boiled rice. तो स्टूडेंट्स हमने क्या देखा, एक जो है बूढ़ा दंपति है, उनके पास क्या है, एक पेट है जिसको वो अपने बच्चे की तरह प्यार करते हैं। फिर हमने देखा था जो बूढ़ा आदमी है वो क्या है, एक किसान है चावल का। तो हमने यहाँ पर पे ये देखा था। इसके बाद यहाँ बताया गया था कि जो डॉग है वो क्या करता है, वो उस ओल्ड मैन को अकम्पनी करता है जब भी वो काम पे जाता है। एक दिन यहाँ बताया जा रहा है कि मुको उसे बुलाता है किसी दिशा में, और जब वो वहाँ खोदते हैं तो उसे एक ढेर मिलता है सोने का, बहुत ही चमकता हुआ। स्टूडेंट्स यहाँ तक हमने किया था। सेकेंड पैराग्राफ से हम स्टार्ट करेंगे नेक्स्ट पार्ट में। That's all for today. Thank you and have a nice day.